हमेशा दूसरों की सफलता पर ध्यान देने से बेहतर यह है कि अपनी सफलता पर ध्यान दीजिए और उनसे भी बेहतर बन जाइए। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त KaviAadiGanesh। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। हिंदी साहित्य इतिहास की प्रश्नोत्तरी चल रही है व्याख्यात्मक रूप से। कुछ पुराने सवाल और कुछ नए सवाल यहाँ पर मैं शामिल करता चल रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल जिन साथियों ने ज्वाइन नहीं किया कर लीजिए। KaviAadiGanesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर 7800 से अधिक लोग जुड़ चुके हैं। यहाँ पर भी मैं सवाल वगैरह सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला सवाल, ये सवाल मैंने पहले भी <coughs> पूछा था एक दिन, लेकिन इस सवाल के साथ में आज कुछ डिस-, डिस्क्रिप्शन अलग से और बताऊंगा मैं, इसलिए इस सवाल को वापस शामिल कर रहा हूँ। महात्मा बुद्ध के बाद उत्तर भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसी हुए हैं, यह कथन किस विद्वान का है? जिन साथियों को नहीं याद वो कमेंट करके बताइए कि महात्मा बुद्ध के बाद में उत्तर भारत में सबसे बड़ा लोकनायक तुलसी हुआ है, ये कथन किसने कहा? शुक्ल साहब ने, जॉर्ज ग्रियर्सन साहब ने, फादर कामिल बुल्के ने या फिर डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने? क्या हो जाएगा उत्तर? बी, ग्रियर्सन महोदय कहते हैं ये बात। ठीक बात। चलिए ये तो हो गया, लेकिन ग्रियर्सन ने तो कह दिया कि महात्मा बुद्ध के बाद उत्तर भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसी हुए हैं। रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं इनके विषय में? शुक्ल साहब कहते हैं यह एक कवि ही हिंदी को प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी है। यह एक कवि ही, यह एक कवि ही हिंदी को, हिंदी को प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी है। कौन कहते हैं? शुक्ल साहब है जो कहते हैं। वहीं हजारी प्रसाद <coughs> द्विवेदी कहते हैं भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। ये कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। लिख लीजिए, द्विवेदी साहब कहते हैं कि भारतवर्ष, भारतवर्ष का लोकनायक, भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है, वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो, जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। कौन कहते हैं? द्विवेदी साहब। ठीक बात। तो हजारी प्रसाद साहब ने कहा भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो, और महात्मा बुद्ध के बाद उत्तर भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसी हुए, ये कहते हैं अपने ग्रियर्सन महोदय। अगला सवाल देखिए, राम भक्ति शाखा में रसिक उपासना का या रसिक उपासना का समावेश किसने किया? राम भक्ति शाखा में रसिक उपासना का समावेश किसने किया या फिर रसिक उपासना का? केशवदास ने, अग्रदास ने, लालदास या फिर नाभादास? बताएं। तो ये करने वाले कौन से विद्वान रहे हैं? अग्रदास महोदय। कौन? अग्रदास महोदय। ठीक। और इन्होंने किसकी स्थापना की? रसिक संप्रदाय की। अग्रदास साहब ने रसिक संप्रदाय की स्थापना की। रसिक संप्रदाय में अग्रदास को अग्र अली भी कहा गया है। इसके अंदर क्या कहा गया इनको? अग्र अली भी कहा गया है। ठीक बात। अग्रदास कृत जो ध्यान मंजरी है ये रसिक उपासना का सिद्धांत ग्रंथ है। इनका ग्रंथ कौन सा है? ध्यान मंजरी। ध्यान मंजरी। और ये रसिक उपासना का क्या है या रसिक उपासना का क्या है? सिद्धांत ग्रंथ है। ध्यान में रखिएगा आप। ठीक है बात। वहीं रसिक संप्रदाय के और कवियों की बात करें तो ये अपने बालकृष्ण, बाल अली, रसमाला, रामशरण, प्रेमकली, प्रयागदास, राम गुलाम द्विवेदी, तो ये कुछ हैं यहाँ पर। और इस संप्रदाय के कवि स्वयं को सीता जी की सखी के रूप में प्रस्तुत कर राम का विशेष स्नेह प्राप्त करने हेतु पदों की रचना करते थे। तो यही जो रसिक संप्रदाय है इसके अंदर इसके जो कवि थे वो सीता जी की सखी के रूप में प्रस्तुत करते थे। स्वयं को इस संप्रदाय में क्या प्रस्तुत करते थे? सीता जी की सखी के रूप में। ये भी सवाल पूछा गया है। सीता जी की सखी के रूप में स्वयं को प्रस्तुत करते थे क्योंकि कि राम का विशेष स्नेह है जो प्राप्त होगा।
अगला सवाल देखिए, कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? आसान है लेकिन इससे जुड़े कुछ और फैक्ट बताऊंगा, इसलिए आपको जरूरी है ये। कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? सूरदास, नाभादास, तुलसीदास, मीराबाई। कई बार आसान सवाल भी आते हुए गलत हो जाते हैं और ये सवाल बहुत बार पूछा गया है, क्योंकि कृष्ण का नाम आते ही लोग हैं जो संशय में पड़ जाते हैं। उत्तर हो जाएगा साहब सी। कृष्ण गीतावली के रचयिता कौन है? गोस्वामी तुलसीदास जी है। ठीक है, और रचनाओं की बात करें इनकी तो रामचरितमानस देखने को मिलती है, कवितावली देखने को मिलती है, बरवे रामायण, विनय पत्रिका। लेकिन यहाँ पर सूरदास नाम आया तो सूरदास जी कौन कौन सी रचनाएं याद होगी? सूर सागर फटाफट लिख देता हूँ, सूर सारावली, सूर सागर, सूर सारावली, साहित्य लहरी। इनका सवाल ऐसे बनता है, कई बार पूछा गया ये सवाल, निम्न में से सूरदास की रचना नहीं है तो तीनों ये दे दी, सूर सागर, सूर <coughs> सारावली, साहित्य लहरी, और फिर वहाँ पर टीका दी कृष्ण गीतावली या कुछ और दे दी। ठीक है, नाभादास की हम बात करें तो नाभादास की प्रमुख रचनाएं हैं, कई बार पूछी गई परीक्षा में, भक्तमाल और अष्टयाम। भक्तमाल और अष्टयाम। अष्टयाम एक और विद्वान उनकी भी है, कई बार ये रचनाएं एक ही नाम से अलग विद्वानों ने भी की है, थोड़ा थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो ज़्यादातर इन्हीं की पूछी जाती है, नाभादास, भक्तमाल और अष्टयाम। मीराबाई जी के विषय में आपको पता ही है, नरसिंह जी का मायरा, गीत गोविंद की टीका, मीरा के पद, ये सभी की सभी देखने को मिलती है। अगला सवाल, ये कई बार पूछा गया है, श्री रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने कितने समय में है जो पूर्ण किया था, कितना समय लगा? जैसे पूछा जाता है ना, भारतीय संविधान को बनने में कितना समय लगा, एकीकरण में कितना समय लगा कुल, उसी प्रकार रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने कितने समय में पूरा किया था? दो वर्ष ग्यारह महीने में, दो वर्ष नौ महीने तीन दिन में, दो वर्ष सात माह छब्बीस दिन में, या दो वर्ष नौ माह सत्ताईस दिन में? बताइए साहब। तो उत्तर क्या हो जाएगा? सी, दो वर्ष सात महीने और छब्बीस दिन में इसको पूर्ण किया, ये देखने को मिलता है। और रामचरितमानस की जो रचना है वो संवत सोलह सौ इकतीस में, संवत सोलह सौ इकतीस में है जो चैत्र शुक्ल रामनवमी मंगलवार को होती है। इस संबंध में तुलसीदास जी का एक कथन भी है, ये कथन भी अगर पूछ ले तो ध्यान में रखना कि संवत सोलह सौ इकतीसा करऊँ कथा हरिपद धरी सीसा।
संवत सोलह सौ इकतीसा और करहूँ कथा हरिपद धरी सीसा। अगर ये कथन देकर पूछे किनका है? तुलसीदास जी का है। और किससे संबंधित? रामचरितमानस की रचना से संबंधित है, ध्यान में रखिएगा। अगला कि पुरते निकसी रघुवीर वधु धरी धरी दय मग में डग द्वे। कि पुरते निकसी रघुवीर वधु धरी धरी दय मग में डग द्वे। ये पंक्ति तुलसीदास के किस ग्रंथ से ली गई है? तो तुलसीदास जी के कौन से ग्रंथ से ली गई है ये? ये तो समझ गए तुलसीदास जी की, लेकिन किस ग्रंथ से ली गई है? बरवे रामायण से, श्री रामचरितमानस से, दोहावली से या फिर कवितावली से? बताइए साहब। तो ये जो पंक्ति उद्धृत है, ली गई है, ये ली गई है साहब कवितावली से। डी विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा। पुरते निकसी रघुवीर वधु धरी धरी धीर दे मग में डगद्वे, कवितावली से ली गई है। और हम बात करें जैसे कि बरवे रामायण यहाँ पर नाम आया, तो बरवे रामायण से पंक्तियाँ कई बार परीक्षा में पूछे, तुलसी बंक विलोकनी मृदु मुस्कानी और कस प्रभु नयन कमल अस कहो बखानी। <coughs> ये कई बार पूछी जाती है बरवे रामायण की। रामचरितमानस की तो बहुत सारी पूछी जाती है। दोहावली से हम बात करें तो राम नाम को अंक है सब साधन है सून, और अंक गए कछु हाथ नहीं अंक रहे दस गुण। राम नाम को अंक है, राम नाम को अंक है, ध्यान में रखना इतना साहब। राम नाम को अंक है सब साधन है सून। तो ये हो गया सवाल, कवितावली यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है कि प्रेम और श्रृंगार का ऐसा वर्णन जो बिना लज्जा और संकोच के सबके सामने पढ़ा जा सके, गोस्वामी जी का ही है ऐसा वर्णन। ये कथन किसका है कि प्रेम और श्रृंगार का इस प्रकार का वर्णन जो किसी बिना किसी लज्जा के संकोच के सबके सामने पढ़ा जा सकता है, ये सिर्फ इस प्रकार का गोस्वामी जी कर सकते हैं या उन्हीं का है। ये किसने कहा? रामकुमार वर्मा ने, शुक्ल साहब ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने या फिर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। महत्वपूर्ण कथन है ये, कई बार पूछा गया है। उत्तर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल साहब। ठीक है, यही कहते हैं कि प्रेम और श्रृंगार का ऐसा वर्णन जो बिना लज्जा के संकोच के सबसे सामने पढ़ा जा सके, गोस्वामी जी का ही है। अगला सवाल देखिए, थोड़ा सा दिमाग लगाना सवाल में। संत हृदय नवनीत समाना, संत हृदय नवनीत समाना किसकी पंक्ति है साहब? कबीर साहब की, सूर साहब की, रैदास साहब की या फिर इनमें से कोई नहीं?
बताइए उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा साहब इनमें से कोई नहीं। तो फिर इनमें से कोई नहीं, कई बार सवाल आता है जो राइट आंसर होता है जिसका भी कथन हो कुछ भी हो, वो <coughs> विकल्प नहीं दिया होता है और उसमें लिखा होता है इनमें से कोई नहीं है, इनमें से नहीं। तो यहाँ पर इनमें से कोई नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि कबीर साहब की भी नहीं है, सूर साहब की भी नहीं, रैदास साहब की नहीं, तो फिर किसकी है? तो ये उक्ति तो है अपने तुलसीदास साहब की है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर विकल्प में है ही नहीं, तो इनमें दे रखा है इनमें से कोई नहीं, तो इनमें से कोई नहीं यहाँ पर है जो विकल्प हो जाएगा। ठीक बात। तो ये थे आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण सवाल। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी जुड़कर लाभ ले सके, उनकी भी मदद हो सके और अपना परिवार भी ये आगे बढ़ सके और सब्सक्राइबर बढ़ सके। और पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटे वाले निशान पर क्लिक कर ऑल पर क्लिक करना ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, KaviAadiGanesh हिंदी नाम से है, जिस पर 7800 से अधिक लोग जुड़े हुए हैं। यहाँ पर भी सवाल वगैरह सूचना वगैरह मैं डालता रहता हूँ। और पढ़ाई को लेकर अगर आप डिमोटिव रहते हैं तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है आदि की आवाज़। क्या नाम है? आदि की आवाज़ नाम से दूसरा यूट्यूब चैनल है, सर्च कीजिएगा मिल जाएगा। यहाँ पर पढ़ाई से बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो डाले हुए हैं, तो ज़रूर देखिए। इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करना और जुड़े रहना, यकीनन कुछ नया सीखने को मिलेगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।